नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Health Hi Real Wealth Hai. वास्तविक ज़िंदगी में भी हेल्थ यदि नहीं है तो सब कुछ होने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। और इस चैनल के माध्यम से जो भी हेल्थ से रिलेटेड जो भी चीज़ें आपके लिए वास्तविक रूप में आपको स्वस्थ रखने का प्रयास करेंगे, छोटे-छोटे प्रयास, छोटे-छोटे स्टेप्स जो आपको हेल्दी रखने में, फिट रखने में मददगार होंगे, उन सभी को हम इस वीडियो में शामिल करेंगे ताकि आप सब इसका बेनिफिट उठा सकें और अननेसेसरी के जो खर्चे हैं उससे बच सकें। तो दोस्तों आज बात करेंगे कि कब क्या आप भी सुबह-सुबह Khali pet चाय पीते हैं? देखिए हमारे भारतीय समाज में ऐसा बहुत होता है, बहुत सारे लोग, अगर मैं एक अनुमान लगाऊं का रेशियो लूँ तो नियर अबाउट 60 टू 70% लोग सुबह सुबह चाय लेते हैं। अब देखिए इसका पीछे का रीज़न क्या होता है। लोग ये कहते हैं कि हम सुबह उठते हैं, हमें हमारा ब्लड शुगर डाउन लगता है, हमें लगता है हमें ताजगी नहीं मिल रही है, हम तभी खड़े हो सकते हैं। मतलब, अ, लिटरली मैंने लोगों के मुंह से ये सुना है कि अगर हम चाय नहीं पियेंगे तो मेरा सर घूमने लगता है, हम बेहोशी जैसी फील कर रहे हैं। और कुछ लोग ये कहते हैं कि हमारा शरीर हिलता है जब हम चाय या कॉफ़ी कोई ऐसी चीज़ पी लेते हैं, तभी हमारा शरीर चलता है या हम काम कर पाते हैं। अब देखिए इसका रीज़न क्या होता है। ये एक ऐसी चीज़ है जिसको, अ, स-, अ, सच बताऊं तो लोग समझ नहीं पाते कि होता क्या है। एक्चुअली होता क्या है कि जब भी आप टी या कॉफ़ी लेते हैं तो उसका रीज़न क्या होता है कि उसको लेने के बाद बहुत सारे स्टिमुलेंट्स होते हैं, स्पेशली जो कैफ़ीन जिसे आप कहते हैं। और ये जो कैफ़ीन होता है ये क्या करता है, ये हमारी बॉडी में हार्ट रेट को बढ़ा देता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है, ब्रीदिंग रेट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से जो हमारी बॉडी है वो स्ट्रेस फील होती है और उस हमें फील होता है कि हम बिल्कुल हम स्टार्ट करने के लिए तैयार हैं या अब हमारी बॉडी जो है वो बिल्कुल रेडी है काम करने के लिए। और आपने देखा होगा कि चाय लेते हैं जो लोग सुबह सुबह, वो जल्दी से खाते भी कुछ नहीं है क्योंकि उनकी भूख सी भी मर जाती है। लेकिन इस एक आदत की वजह से जो लोग कहते हैं ना कि हम जिम भी जाते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं, लेकिन हमारा वज़न कम नहीं होता। आप मेरे कहने पे 2 महीने इस आदत को बदल कर देखिए, सुबह सुबह Khali pet चाय लेना छोड़ के देखिए, आपका 2 से 3 किलो वज़न सिर्फ इस एक आदत को छोड़ने से बदल जाए। ये एक ऐसी आप कह सकते हैं रेमेडी कह लीजिए, एक ऐसा तरीका कह लीजिए जो आपकी बॉडी के एक्स्ट्रा फैट को भी घटा सकता है। देखिए होता क्या है कि जब हम, अ, उठते हैं और जैसे ही हम चाय या कॉ-, कॉफ़ी लेते हैं या कोई भी कैफ़ीन वाली चीज़ लेते हैं तो हमारा जो हार्ट और ब्रीथिंग, अ, ब्रीदिंग रेट है वो बढ़ जाता है और उस जिसकी वजह से हमें ऐसा लगता है कि हम काम करने के लिए रेडी हैं। लेकिन जो स्टिमुलेशन या आप कह सकते हैं जो ब्रीदिंग रेट वो बढ़ाता है कैफ़ीन या टी हमारी बॉडी में, उससे ब्लड शुगर लेवल तो बढ़ जाते हैं, लेकिन बॉडी को न्यूट्रिशंस नहीं मिलते हैं। सेल्स को उस वक्त कोई भी रिकवरी के लिए न्यूट्रिशन नहीं मिलते, क्योंकि जब हम पहले सात आठ घंटे सोते हैं और उससे एक दो घंटे पहले जब हम खाना खाए हुए होते हैं तो कम से कम नौ से दस घंटे का गैप आ जाता है हमारे जो रात का डिनर होता है और सुबह की चाय के बीच में। अब क्या होता है कि जब हम सुबह सुबह चाय लेते हैं तो एक तो हमारे भूख को वो दबा देती है, दूसरा हमारी ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज़ तो हमने करा, लेकिन हमने अपनी बॉडी को न्यूट्रिशंस वाले जो फूड होते हैं वो कुछ भी नहीं दिया। तो हमारी बॉडी क्या होती है, हमारी बॉडी धीरे धीरे ब्लड शुगर लेवल रोज़ सुबह इंक्रीज़ होता है और आप उसको न्यूट्रिशन नहीं देते, इस वजह से जो आपकी बॉडी है वो वज़न कम करना ख़त्म कर देती है, यहाँ तक कि वो वज़न को रोकने लगती है। और इससे भी बड़ी बात है कि आपको एक गंदी आदत लग जाती है जिसकी वजह से अन्य और भी बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं, और उसमें सबसे बड़ी बीमारी है एसिडिटी। जो लोग पूरे दिन ये कहते हैं कि हम तो बहुत कम खाते हैं, हम तो थोड़ा खाते हैं, डाइट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन हमें एसिडिटी बनती है। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है सुबह सुबह चाय लेना। अब बहुत लोग ये कहेंगे जी हम तो ग्रीन टी लेते हैं, हम तो फला फला चाय लेते हैं, उसमें बहुत सारी चाय आती है। एक ओलंग टी होती है, इसके अलावा हं, हंजा टी होती है, white tea, green tea, purple tea, बहुत सारी वेरिएशंस हैं। और लोग ये कहते हैं इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, लेकिन आपको पता है कि जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं ये वर्क तभी करते हैं जब आपकी बॉडी में प्रॉपर मात्रा में कार्ब, प्रोटीन और फैट्स पहुँचे होते हैं। अब आप बताइए कि इस एंटीऑक्सीडेंट को लेने का फ़ायदा है क्या, जब नौ घंटे से तो आपका पेट खाली है और उसके बाद आपने Khali pet chai पी ली और दो तीन घंटे आपने उसके बाद भी कुछ नहीं खाया, तो इसका मतलब है कि बॉडी को न्यूट्रिशन तो मिला ही नहीं, तो ये एंटीऑक्सीडेंट भी वेस्ट हो गया, है ना सरप्राइजिंग बात। तो अब आपको करना क्या है, देखिए जब आप चाय कॉफ़ी लेते हैं तो चूँकि ब्लड शुगर इंक्रीज़ हो गया तो ये सबसे गलत चीज़ है। अब आपका हार्ट रेट बढ़ गया, आपकी ब्रीदिंग रेट बढ़ गई और आपको ऐसा लगता है कि अब मुझे कुछ कुछ देर कुछ भी खाने की नीड नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी गलती हम यही करते हैं। हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें सबसे पहले उठना है, फ्रेश होने के बाद या फ्रेश होने से पहले, अगर आयुर्वेद की माने तो फ्रेश होने से पहले आप गर्म या गुनगुना पानी लें, अदरक का पानी, हल्दी का पानी, ज़ीरे का पानी, एनीथिंग जिसमें मसाले हैं, आपके जो हर्ब्स हैं, आप उनके साथ वाला पानी ले सकते हैं। प्लेन पानी आप लें, हल्का गुनगुना। उसके बाद आप फ्रेश हो लें। फ्रेश होने के बाद आप पंद्रह मिनट के अंदर ही अंदर कुछ भी ऐसी चीज़ जो बिल्कुल हाई न्यूट्रिशन की चीज़ होती है, जैसे कि आपका खजूर, जैसे कि आपके ड्राई फ्रूट्स, जैसे कि आपका कोई भी अच्छा फाइबरस फ्रूट, आप इसे लें। उसको लेने के बाद एक घंटे, दो, डेढ़ घंटे के अंदर आप नहा वगैरह नहाने वगैरह के बाद अपने जो पूजा पाठ है वो सब करने के बाद या एक्सरसाइज करने के तुरंत बाद आप नहा के आप थोड़ा सा नाश्ता लें। और नाश्ता ऐसा होना चाहिए जिसमें कार्ब, प्रोटीन सब चीज़ें हों। और इस नाश्ते को लेने के आधे घंटे बाद आप टी लें और सबसे बेस्ट हो ग्रीन टी लें। तब जो आपके न्यूट्रिश न्यूट्रिशंस हैं, स्पेशली जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, वो सबसे बेस्ट तरीके से काम करते हैं। और जब आ, इस तरह से आप ट्री टी लेते हैं, कोई भी टी, आप नॉर्मल टी भी उस समय लेंगे तो उसका कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन तुरंत बाद नहीं लेना है, एकदम जागते हुए ही नहीं लेना है। ये ही एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से लोगों का वेट बढ़ता है। और अगर आप एक सॉलिड बॉडी, ब्यूटीफुल बॉडी चाहते हैं तो आपको सबसे पहले वाटर लेना है, उसके बाद फ्रेश होने के बाद आपको आप थोड़े से ड्राई फ्रूट ले। सबसे बेस्ट तरीका होता है भीगे हुए बादाम, भीगे हुए कोई भी ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद है वो, या खजूर या नारियल, या आप ले सकते हैं आ, कोई भी ऐसी चीज़। स्पेशली आप अगर फ्रूट भी लें, फाइब्रस फ्रूट हो तो बहुत अच्छा हो, आप एक फ्रूट भी ले सकते हैं। उसके बाद आप अपनी एक्सरसाइज करें, देन आप नहा के ब्रेकफास्ट कर लें और उसके बाद आप आधे घंटे बाद टी लें तो आपकी बॉडी बिल्कुल जागृत हो जाएगी। आप ये जो सोचते हैं ना कि हमारी बॉडी जागृत नहीं होती, आप 21 दिन इस चीज़ को करें, अपने आप आपकी जो बॉडी है वो इस चीज़ को, इस आदत को अपना लेगी और निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और ऐसा बहुत लोगों ने अपनाया है। जो न्यूट्रिशंस होते हैं, जो न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, वो भी इस चीज़ के बारे में बताते हैं। बहुत बड़े जितने न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं वो भी इन चीज़ों के बारे में बताते हैं। तो आप इस चीज़ को ट्राई करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और अपने जो कमेंट हैं वो हमें बताएं और इसका उपयोग करके आप देखें। निश्चित रूप से मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे रोचक जानकारियों के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।